अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो आज का टॉपिक है वह type 4 hypersensitivity. इसकी तीन टाइप्स थी, type 1, type 2, type 3 and type 4। Four types थी। आज हमने चौथी टाइप पढ़नी है जो कि type 4 hypersensitivity है। ठीक है, आपको याद होगा हमने कहा था कि जो hypersensitivity की टाइप्स हैं, टाइप 1, टाइप 2 और टाइप 3। हमने कहा था ये तीनों जो है ना एंटीबॉडी मीडिएटेड होती है, याद है? ह्यूमरल मीडिएटेड होती है, याद है? ह्यूमरल मीडिएटेड यानी इसमें एंटीबॉडीज इन्वॉल्व थी। और पहली टाइप में कौन सी एंटीबॉडी इन्वॉल्व थी? आई जी ई। और इसमें आपकी जो एंटीबॉडी थी वो फिक्स थी, antigen क्या थी? फ्री थी, याद है फर्स्ट वाली में। उसके बाद antigen जो टाइप 2 है उसमें कौन सी, टाइप 2 और 3 में कौन सी इन्वॉल्व थी? आई जी जी। आई जी एम भी इन्वॉल्व है लेकिन मोस्टली कौन सी होती है? आई जी जी होती है। और जो आपकी टाइप 2 थी उसमें क्या था? उसमें आपकी उसमें आपकी एंटीबॉडी क्या थी? फ्री थी, ठीक है, ये क्या थी? फ्री थी। और आपकी antigen क्या थी? फिक्स थी, ठीक है। जो टाइप 3 थी उसमें दोनों क्या थी? फ्री थी, इम्यून कॉम्प्लेक्स बन रहा था। याद है चीजें? ये मैं चीजें रिवीजन कर रहा हूं, एक बार फिर बता रहा हूं कि पहले जो तीन टाइप्स थी, type 1, type 2 and type 3, ये तीनों ह्यूमरल ह्यूमरल मीडिएटेड थी, इम्यूनिटी थी इसमें, ठीक है, इसमें एंटीबॉडीज इन्वॉल्व थी। तो पहली वाली में कौन सी एंटीबॉडी थी? आई जी ई। इसमें एंटीबॉडी फिक्स होती थी और antigen क्या होती थी? फ्रीली मूविंग, याद है? और याद है कि दोबारा डायग्राम बनाऊं, याद है डायग्राम बनाऊं दोबारा? एनीवन? चलें जी, टाइप 2, टाइप 2 में कौन सी थी? आई जी जी थी, आई जी जी थी। और टाइप 3 में भी कौन सी थी? आई जी जी थी। लेकिन टाइप 2 में क्या था? आपकी एंटीबॉडी क्या थी? फ्री, antigen क्या थी? फिक्स थी, उलट था। और टाइप 3 में क्या था? आपकी आई जी जी इन्वॉल्व थी लेकिन दोनों क्या थी? फ्री थी और इम्यून कॉम्प्लेक्स बन रहा था, याद है? लेकिन हमने कहा था कि जो टाइप 4 है ये क्या होती है? सेल मीडिएटेड होती है। ये क्या होती है? Cell mediated. मैंने एक लफ्ज पढ़ा था, major functions of B and T cells, तुम्हें याद हो क्या ना याद हो, हमें याद है जरा जरा। उसमें हमने जो है ना वो एक लफ्ज पढ़ा था कि सेल मीडिएटेड जो इम्यूनिटी होती है वो T cells में हमने पढ़ा था type 4 होती है वो, याद है? नहीं याद। मैंने कहा था टाइप 4 में मैंने कहा था ये major functions of B and T cells में हमने देखा था, मैं आपको दिखाता हूँ एक सेकंड। मैंने कहा था इसको हम आगे जाके डिटेल में पढ़ेंगे। ये ये देखें, ये देखें, delayed cell mediated hypersensitivity type 4 और ये acute and chronic cellular rejections, ठीक है, ये भी हम लोग देखेंगे आगे जाके, लेकिन अभी हम लोग कौन सा देख रहे हैं? टाइप 4।
ठीक है, तो ये टाइप 4 सबसे पहले इसको, इसको बोलते होते हैं delayed, delayed cell mediated hypersensitivity. ये फास्ट कौन सी थी? फास्ट, फास्ट कौन सी थी? क्विक कौन सी थी? टाइप 1 इमीडिएट थी, याद है? टाइप 1 इमीडिएट रिस्पॉन्स था। एक नमूने भी मैंने बताया था, फा-, फास्ट एंड फास्ट, याद है? फास्ट एंड फास्ट, यानी टाइप फर्स्ट जो है ना वो क्या है? फास्ट है, और टाइप 4 क्या है? डिलेड है। ये क्या है? डिलेड है, डिलेड सेल मीडिएटेड। ये कौन सी होती है? डिलेड होती है, और क्या होती है? सेल मीडिएटेड होती है। ये चीजें आप याद कर लें। और इसका जो रिस्पॉन्स होता है वो 48 टू 72 आवर्स में होता है, 48 टू 72 आवर्स में। और टाइप 1 का विद इन द मिनट्स आ रहा था। टाइप 1 का क्या आ रहा था? विद इन द मिनट्स, याद है? इमीडिएट रिस्पॉन्स होता था, लेकिन इसका क्या है? 48 टू 72 आवर्स इसका रिस्पॉन्स आता है। ये डिलेड होती है और ये सेल मीडिएटेड होती है। अच्छा, अब इसका मैकेनिज्म हम देखते हैं डिटेल में कि ये सेल मीडिएटेड कैसे होती है। इसमें जो सेल इन्वॉल्व होते हैं वो दो होते हैं, C D four positive and C D eight positive. और सी डी फोर पॉजिटिव में जो सेल इन्वॉल्व होते हैं मजीद, वो कहाँ चला गया, वो होते हैं T helper cell 1। ये चीजें याद कर लें आप, ये चीज देख लें आप कि ये सेल मीडिएटेड होती है। देखें, देखें मैं रिपीट कर रहा हूँ, मैं रिपीट कर रहा हूँ। एक तो ये डिलेड होती है, क्यों? क्योंकि इसका रिस्पॉन्स 48 टू 72 आवर्स में आता है। दूसरा ये सेल मीडिएटेड है, क्यों? क्योंकि इसमें टी सेल्स इन्वॉल्व होते हैं। कौन से? T cells. और टी सेल्स की कौन सी type? C D four positive and C D eight positive involve होती है। और सी डी फोर पॉजिटिव की कौन सी टाइप इन्वॉल्व होती है? T helper cell 1 इन्वॉल्व होती है। ये चीजें हम देख लें, फिर हम इन्हीं चीजों को डिटेल में पढ़ते हैं कि ये कैसे इन्वॉल्व होती है, क्यों इन्वॉल्व होती है, मैकेनिज्म क्या होता है, इसको हम डिटेल में देखते हैं। ठीक है, आगे बढ़ूं मैं, इसको पढ़ें कि कैसे होता है। पहले हम देखते हैं कि ये सी डी फोर पॉजिटिव जो T helper cell 1 है, ये, ये चीजें कैसे होती है। ठीक है, इसको हम देखते हैं। अच्छा जी, सी डी फोर का मैकेनिज्म किस तरह होता है कि बाहर से कोई भी चीज आई, ये कोई पैथोजन था, वही डायग्राम हम स्केच करेंगे। तो इसमें क्या होता है कि इसमें क्या होता है कि कोई भी antigen गेट एंट्री हुई, एंट्री उसने ली, एंट्री लेने के बाद फिर क्या हुआ कि इस जब अंदर आई तो मैक्रोफेज ने इनको क्या कर लिया, इंगल्फ कर लिया। ठीक है, अब मैक्रोफेज ने इनको इंगल्फ करने के बाद एम एच सी क्लास 2 के जरिए क्या किया, एक्सप्रेस किया। अगर एम एच सी क्लास 2 के जरिए एक्सप्रेस किया तो इसको कौन से टी सेल्स उठाते हैं, सी डी फोर। किसके जरिए, याद करें जरा, T C R C D थ्री, और यहाँ से ये सी डी फोर भेजता था चेक करने के लिए कि चेक करके आओ कि, कि प्रोसेस भी किया कि नहीं किया, याद है? फिर यहाँ से एक सेकंड सिग्नल आता था आपके मैक्रोफेज से इंटरल्यूकिन ट्वेल्व, इंटरल्यूकिन ट्वेल्व। अगर सेकंड सिग्नल इंटरल्यूकिन ट्वेल्व होता था तो आपका जो सी डी फोर पॉजिटिव था ये तब्दील हो जाता था T helper cell वन में। ये चीज याद है? इस डायग्राम को मैं रिपीट करूं, पक्की बात है। चलें जी, जब ये T helper cell वन बन जाता था, ठीक है, तो T helper cell वन बनने के बाद T helper cell वन क्या काम करता था? टी कैसे एक्टिवेट करता था?
मैक्रोफेजेस को एक्टिवेट
मैक्रोफेजेस को एक्टिवेट कैसे करता था?
इंटरफ्यूरॉन
डॉक्टर ईशा, मैक्रोफेजेस को कैसे एक्टिवेट करता था? ये आपका T helper cell वन ये सिक्रेट करता था इंटरफेरॉन गैमा। क्या सिक्रेट करता था? Interferon gamma. इंटरफेरॉन गैमा किसके पास जाता था? मैक्रोफेजेस के पास। किसके पास? मैक्रोफेजेस। और मैक्रोफेजेस को क्या कहता था? अब क्या बन जाए? एपिथेलियल सेल्स। क्या बन जाए? एपिथेलियल सेल्स। तो मैक्रोफेजेस बन जाते थे एपिथेलियल सेल्स। एपिथेलियल सेल्स का काम क्या होता था? टीबी, याद है? टीबी के,
वाला
एक सेकंड, ये जरा काफी लंबी रखी, मुझे तो चक्कर आ रहे हैं। चलें जी, टीबी के गिर्द क्या कर लेते थे? ये वाल ऑफ कर लेते थे। अब टीबी के गिर्द वाल ऑफ करके इनका एक और काम होता था, ये क्या सिक्रेट करते थे? ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा। ये किन के पास जाता था? सी डी एट पॉजिटिव के पास। उनको बुला के ले आता था। क्या बनाना है आपने? टी सेल्स का कॉलर बना देना। क्या बना देना है? Collar of T cells. कौन से T cell? C D eight positive T cells. ये आपकी थी hypersensitivity type 4, जिसमें आपके सी डी फोर पॉजिटिव इन्वॉल्व होते हैं। आपने पहले पढ़ी हुई थी ना, इसमें ये सारा प्रोसेस होता है। और इसकी मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल क्या है? यही टीबी है, ठीक है। टीबी इसकी क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। इसमें क्या होता है, मैं चीजों को रिपीट करता हूं। सिंपल सी बात है कि जब टीबी का बैक्टीरिया आया, इंटर हुआ, मैक्रोफेज ने इसको इंगल्फ किया, एमएचसी क्लास टू के जरिए एक्सप्रेस किया, तो टीसीआर और सी डी थ्री के जरिए या सी डी फोर पॉजिटिव को एक्सप्रेस हुआ। उसने क्या किया, सी डी फोर, ताकि इसको चेक करूं कि प्रोसेस भी हुआ है कि नहीं हुआ। फिर आपके मैक्रोफेज से सेकंड सिग्नल क्या आता था? इंटरल्यूकिन ट्वेल्व। अगर सेकंड सिग्नल इंटरल्यूकिन ट्वेल्व होता था तो आपका सी डी फोर क्या बन जाता था? T helper cell वन। अगर यही सेकंड सिग्नल यहां से बी सेवन है और यहां से सी डी ट्वेंटी एट है, तब क्या बन जाता था सी डी फोर? याद करें जरा, सी डी फोर पर क्या बन जाता था? कौन सा T helper cell बन जाता था?
ट्वेंटी फोर बाई सेवन कौन सी शॉप खुली रहती है? T helper cell टू। कौन सी? तो अगर ये सेकंड सिग्नल होता तो T helper cell टू बन जाता, लेकिन सेकंड सिग्नल क्या है? इंटरल्यूकिन ट्वेल्व है, तो क्या बन जाएगा? T helper cell one. T helper cell one का काम क्या होता है? इंटरफेरॉन गैमा रिलीज करना। ये इंटरफेरॉन गैमा क्या करता है? मैक्रोफेज को एपिथेलियाइड सेल्स बना देता है। एपिथेलियाइड सेल्स टीबी के क्या कर लेते हैं? वाला। फिर ये क्या सिक्रेट करते हैं? ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा। ये C D eight positive cells को बुला के ले आता है ताकि वो उसके गिर्द क्या बना लें? कॉलर बना लें। और आगे थोड़ा सा याद है कि आगे क्या होता था कि बीच में क्या हो रही होती थी? नेक्रोसिस होती है। कौन सी टाइप होती है नेक्रोसिस की? नेक्रोसिस की कौन सी टाइप होती है? मैंने बताया था काजेटिक नेक्रोसिस, याद है? काजेटिक नेक्रोसिस होती है कि अंदर में लड़ाई हो रही होती है आपके टीबी के दरमियान में और एपिथेलियाइड सेल्स के दरमियान में, तो नेक्रोसिस ही हो जाती है, तो ये काजेटिक नेक्रोसिस होती है। आई होप कि ये आपको समझ आ गया होगा। आ गया समझ? है? अच्छा, अब अब हम ना इसी, इसी टाइप, टाइप फोर समझ आ गई है कैसे होती है? मैंने चीजें रिपीट किया सिर्फ, बाकी वही, वही सब कुछ था। अच्छा, इसमें इसको हम कहाँ यूज करते हैं? टाइप फोर को कहाँ यूज करते हैं? टाइप फोर को हम यूज करते हैं कि एक पेशेंट है, ठीक है, हमें डाउट है कि उसको क्या है, टीबी है, वो लेटेंट फेज में है। कौन से फेज में है? ये एज ए डॉक्टर क्लिनिकल जरा घुस जाएं, खुद को एक डॉक्टर तसव्वुर करने लग जाएं कि आप डॉक्टर हैं, सीट पे बैठे हुए हैं, एक पेशेंट आपके पास आया है, ठीक है, उसको क्या थी, आपको लग रहा है कि इसको टीबी है लेकिन लेटेंट फेज में। लेटेंट फेज क्या होता है? लेटेंट फेज वो वाला होता है कि पेशेंट को डिजीज तो है लेकिन अभी सिम्टम शो नहीं हो रहे। अब अगर उसको सिम्टम शो होते तो हम कह सकते हैं कि हाँ इसको टीबी है, तो सिम्टम शो नहीं हो रहे तो हम कहते हैं कि हमें डाउट है कि इसको टीबी हो सकती है लेकिन सिम्टम शो नहीं हो रहे, तो हम कैसे कंफर्म करें कि इस पेशेंट को टीबी है कि नहीं है? वो कहता है इसका एक तरीका है। वो कहता है क्या तरीका है जी, मुझे भी बताओ। वो कहता है आप ना देखें, वो कहता है आप ना ट्यूबरकुलिन प्रोटीन ले लो। कौन सी? ट्यूबरकुलिन। ये ट्यूबरकुलिन प्रोटीन क्या होती है? ये आपका जो टीबी का जो बैक्टीरिया नहीं होता उसी की प्रोटीन होती है, उसी के एक एज ए antigen काम करती है जो आपके इम्यून सिस्टम को एक्टिव कर सकती है, ठीक है। लेकिन ये ज्यादा मिकदार में नहीं, उसका सब यूनिट हमने वैक्सीनेशन में पढ़ा था ना कि सब यूनिट, तो उसका हम सब यूनिट ले लेंगे। अब हम ये ट्यूबरकुलिन प्रोटीन ले लेते हैं, इसी ट्यूबरकुलिन प्रोटीन को हम यहाँ से इंजेक्ट करते हैं पेशेंट के अंदर। क्या करते हैं? इंजेक्ट करते हैं इंट्राडर्मल या कुछ भी। हमने उसको इंजेक्ट किया तो मैक्रोफेज ने उसको क्या किया? एक्सप्रेस किया। तो ये अगर देखें, अगर ये वाला प्रोसेस सारा पहले से हुआ पड़ा है, अगर पेशेंट को टीबी है, अगर पेशेंट को टीबी हम अभी चेक कर रहे हैं कि पेशेंट को टीबी, गौर से सुनना, फोकस here, लिखना छोड़ दें। हम कहते हैं कि अगर पेशेंट को टीबी है, हमें शक है कि पेशेंट को टीबी है, अगर पेशेंट को टीबी होगी तो मतलब ये वाला सारा प्रोसेस हुआ पड़ा होगा, ये वाला सारा प्रोसेस जो मैंने अभी सारा समझाया, ये टाइप फोर हुई पड़ी होगी, उसके लिए ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन हो चुकी होगी। जब ग्रैनुलेशन, ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन होती है तो मतलब T helper cell one बन चुके हैं, लेकिन सिम्टम्स शो नहीं हो रहे। अब T helper cell one as a memory cells रहेंगे ना, एज ए मेमोरी सेल्स रहेंगे। अब पेशेंट को टीबी तो है लेकिन सिम्टम्स नहीं है, वो लेटेंट फेज में है। हमने उसको क्या दिया है, ट्यूबरकुलिन दी है। जब ट्यूबरकुलिन देंगे तो हमारे जो मेमोरी सेल्स हैं वो इस ट्यूबरकुलिन को पकड़ नहीं लेंगे, पकड़ लेंगे ना ट्यूबर, ट्यूबरकुलिन सेल्स को, और इंटरफेरॉन गैमा रिलीज कर देंगे, मैक्रोफेज क्या बन जाएंगे, एपिथेलाइट। तो ये ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन होगी कि नहीं होगी? ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन हो जाएगी ना अगर पेशेंट को पहले से टीबी है लेकिन सिम्टम शो नहीं हो रहे, तो ये मेमोरी सेल्स पड़े होंगे क्योंकि ये तो बन चुके होंगे पहले, हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिव हो चुका होगा। तो जिस जगह पर हमने इंट्राडर्मल उसको इंजेक्ट किया था उस जगह पर 48 टू 72 आवर्स के बाद एक आपको बल्ज सा नजर आएगा। इट डज मीन दैट आपका tuberculin test क्या आ गया, पॉजिटिव आ गया। क्या आ गया tuberculin test, क्या आ गया, पॉजिटिव। अगर tuberculin test आपका आ गया पॉजिटिव, इस बात का क्या मतलब है कि पेशेंट को टीबी तो है, टीबी है, वो ये मेमोरी सेल्स बना चुका है, ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन पहले कर चुका है। अब मैंने उसको ट्यूबरकुलिन दी है तो वो पहले सेंसिटिव हो चुका था, पेशेंट क्या हो चुका था, सेंसिटिव हो चुका था ना पहले, ये उसके ये सेल्स बन चुके थे। जब मैंने उसको ट्यूबरकुलिन दी है तो उसने फौरन उसके खिलाफ रिएक्शन शो कराया है और 48 टू 72 आवर्स के अंदर अंदर ये लीजन बन गई है, उसकी स्किन के ऊपर रैश बन गया। इट डज मीन दैट कि पेशेंट को टीबी है लेकिन सिम्टम्स शो नहीं हो। ये बात समझ आ गई है? नहीं समझ आई? नहीं समझ आई? रिपीट कर दूं मैं एक बार? चलिए मैं रिपीट करता हूं इसको। अच्छा देखिए, देखिए गौर से सुनना है आप लोगों ने, ठीक है। थोड़ी सी, थोड़ी सी कंफ्यूजिंग है लेकिन कन-, इतना बड़ा कंफ्यूजन नहीं है। देखिए एक पेशेंट को क्या हुआ पड़ा है, टीबी हुई पड़ी है, लेकिन हमें नहीं पता उसको टीबी है कि नहीं है। पेशेंट हमारे पास आया, एज ए डॉक्टर हमें लग रहा है कि यार मुझे डाउट है, इसको क्या है, टीबी है, इसको क्या है, टीबी है। तो मैं क्या करता हूं, मैं बोलता हूं इस पेशेंट का tuberculin test कराओ, tuberculin test कराओ। पहले tuberculin test को छोड़ दें, पहले इधर आ जाए। अगर पेशेंट को टीबी है पहले से तो ये वाला सारा प्रोसेस होगा, होगा, ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन होगी, तो मतलब T helper cell वन बन चुके थे। अब T helper cell वन जब बन चुके हैं तो वह मेमोरी के तौर पर हमारी, अ, पेशेंट की बॉडी में तो होंगे ना T helper cell one, memory के तौर पर वहां पर रह रहे हैं T helper cell वन। अब उस पेशेंट को टीबी है, मुझे डाउट है एज ए डॉक्टर, मैंने कहा इसका tuberculin test कराओ। मैंने उसी पेशेंट को ट्यूबरकुलिन दी। ट्यूबरकुलिन क्या है, टीबी की, टीबी की ही एक क्या है, प्रोटीन है। अब मैंने उसको जैसे ही मैंने ट्यूबरकुलिन दी, जब मैं ट्यूबरकुलिन दूंगा तो ट्यूबरकुलिन के खिलाफ तो मेमोरी सेल्स बन चुके हैं, क्योंकि ट्यूबरकुलिन क्या है, एक टीबी का ही एक वो antigen है, तो उसके लिए मेमोरी सेल्स बन चुके हैं। मेमोरी सेल्स जैसे ही ट्यूबरकुलिन को देखेंगे वो क्या बना देंगे, ग्रेनुलोमा बना देंगे। क्या बना देंगे? 48 टू 72 आवर्स के अंदर। अगर आपको जहां पर आपने इंजेक्शन लगाया था वहां पे ग्रेनुलोमा बन चुका है तो ट्यूबरकुलिन क्या आ गया है? Positive. It does mean that उस पेशेंट को टीबी है। अगर उस पेशेंट को टीबी नहीं है, उस पेशेंट को टीबी नहीं है, हमने उसका टेस्ट कराया है, तो क्या ये सारा प्रोसेस हुआ पड़ा होगा? ये ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन पहले हुई पड़ी होगी? नहीं हुई पड़ी होगी। ये मेमोरी सेल्स बने हुए होंगे? नहीं बने हुए होंगे। तो हम ट्यूबरकुलिन कम मिकदार में देंगे, ठीक है। जब हम ट्यूबरकुलिन देंगे तो ट्यूबरकुलिन इतनी कम मिकदार में होता है कि ये जो सारा प्रोसेस है ये दोबारा नहीं होता, ये दोबारा नहीं होता। ट्यूबरकुलिन सिर्फ जब हम देंगे तो ये ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन तभी होगी जब मेमोरी सेल्स बने हुए होंगे। अब पेशेंट को टीबी नहीं है, क्या मेमोरी सेल्स होंगे? नहीं होंगे। पेशेंट को पहले टीबी नहीं है, सेंसिटाइजेशन नहीं है, क्या आपके मेमोरी सेल्स बने हुए होंगे? नहीं बने हुए होंगे। तो क्या ट्यूबरकुलिन टेस्ट पॉजिटिव आएगा? नहीं आएगा। ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होगी? नहीं होगी। तो यहां पर ये नहीं बनेगा। जब ये नहीं बनेगा रैश स्किन के ऊपर तो हम कहेंगे इसका ट्यूबरकुलिन टेस्ट क्या है? नेगेटिव है। तो पेशेंट को टीबी नहीं है, मेरा शक दूर हो गया। समझ आ गई ये बात? अब आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि भले पेशेंट को टीबी नहीं है, भले पेशेंट को टीबी नहीं है, हमने उसको ये क्या दिया है? ट्यूबरकुलिन दी है, तो ट्यूबरकुलिन ये सारा प्रोसेस करा सकती है, ये सारा प्रोसेस कराएगी शुरू से, मेमोरी सेल्स नहीं है, सारा प्रोसेस करा के ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन तो काज करा देगी, ग्रेनुलोमा तो बन जाएगा। तो मैं कहता हूँ इसका जवाब ये है कि जो हम उसको ट्यूबरकुलिन देंगे वो इतनी मिकदार में देंगे कि वो शुरू से नए सिरे से ये सारा प्रोसेस नहीं करा पाएगी, नए सिरे से सारा प्रोसेस नहीं करा पाएगी। सिर्फ और सिर्फ ट्यूबरकुलिन तभी पॉजिटिव आएगा जब पहले से मेमोरी सेल्स होंगे। ठीक है, आई होप सो दैट कि आपको समझ आ गया होगा। नहीं आया समझ? आ गया समझ? रिपीट करने की जरूरत है? ये थी आपकी type 4 hypersensitivity, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इसकी एग्जांपल थी वो ये थी टीबी वाली, और ये tuberculin test था। ये पॉजिटिव आ जाए तो कैसे होता है और नेगेटिव आ जाए तो कैसे होता है। अच्छा, इसके बारे में एक और इंटरेस्टिंग चीज है, वो क्या है? एक और इंटरेस्टिंग चीज क्या है? वो ये है कि बाज दफा ना फॉल्स नेगेटिव टीबी टेस्ट आ जाता है, tuberculin test आ जाता है, ये फॉल्स आ जाता है, लेकिन फॉल्स नेगेटिव आता है, मतलब पेशेंट को टीबी है, पेशेंट को टीबी है, अगर उसको टीबी है तो मेमोरी सेल्स बनेंगे, मेमोरी सेल्स बने हुए हैं, अगर मेमोरी सेल्स बने हुए हैं, हमने उसको क्या दी है? ट्यूबरकुलिन दी है, अगर हमने उसको ट्यूबरकुलिन दी है तो मेमोरी सेल्स बने हुए हैं, तो ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होनी चाहिए ना, ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन तो होनी चाहिए, लेकिन उसकी ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन नहीं हो रही। पेशेंट को टीबी भी है लेकिन वहां पर उसको ये रैश नहीं बन रहा ट्यूबरकुलिन देने से। क्यों? ये होता है एड्स की वजह से। किसकी वजह से? एड्स। आपका एचआईवी वायरस, एचआईवी वायरस का काम क्या होता है? एचआईवी वायरस का मतलब काम तो नहीं कह सकते, इसके साइड क्या होता है, ये नुकसान क्या देता है कि आपके जो इम्यून सेल्स है उनको क्या कर देता है? किल कर देता है। इम्यून सेल्स को क्या कर देता है? किल। तो क्या ये इन मेमोरी सेल्स, जो memory T cells, T helper cell one है, ये मेमोरी सेल्स है ना, इनको क्या कर देगा? ये किल कर देगा। ठीक है, अब पेशेंट को टीबी तो है लेकिन मेमोरी सेल्स नहीं बन रहे, बन रहे हैं, उनकी क्या हो रही है? किलिंग हो रही है। कौन किलिंग कर रहा है? एचआईवी। जब मेमोरी सेल्स ही नहीं है, क्या ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होगी? तो क्या ये रैश बनेगा आपका? ये वाला, ये वाला रैश बनेगा आपका? नहीं बनेगा। तो tuberculin test क्या आ जाएगा? नेगेटिव आ जाएगा। क्या आ जाएगा? नेगेटिव, लेकिन फॉल्स नेगेटिव। क्यों? क्योंकि पेशेंट को टीबी है फिर भी नेगेटिव आ रहा है, तो इसे बोलते हैं फॉल्स नेगेटिव। लेकिन नेगेटिव क्यों आ रहा है? क्योंकि आपका एचआईवी क्या कर रहा है कि जो T helper cells बन रहे थे उनकी क्या कर रहा है? किलिंग। T helper cell जब मर जाएंगे तो क्या ये ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन होगी? नहीं होगी। तो क्या tuberculin test क्या आ जाएगा? नेगेटिव, लेकिन फॉल्स नेगेटिव है। पेशेंट को टीबी भी है, tuberculin फिर भी क्या आ रहा है? नेगेटिव आ रहा है। कंफ्यूजिंग तो नहीं है
सर पता कैसे चलेगा पेशेंट को टीबी?
ये टेस्ट से? ये आपके tuberculin test कराएंगे हम। Patient is in the latent phase, patient is in the latent phase, on confusion, on suspicion, हमें डाउट है कि पेशेंट को क्या है, टीबी है, हो सकती है, उसको सिम्टम्स शो नहीं हो रहे, तो हमने उसका ये वो कराया एज ए डॉक्टर।
वो तो
After this attack, after this virus attack, जब ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन नहीं है लेकिन फिर भी टीबी है तो हम क्या टेस्ट करें?
तो उसमें आप एड्स टेस्ट कराएं, ठीक है। सबसे पहले आप जो है ना, वैसे मोस्टली एड्स का तो हर किसी को पता होता है, वो पूछ लेते हैं एड्स है कि नहीं है। ये बहुत ही इक्का दुक्का केस में होता है। Very good question doctor Javeria, कि ये इक्का दुक्का केस में होता है कि उस पेशेंट को क्या है, एड्स है, ठीक है, इक्का दुक्का केस में होता है। लेकिन अगर उसको एड्स है भी सही तो पहले आप उसका एड्स टेस्ट करा लें। अगर एड्स टेस्ट भी है, उसको एड्स भी है, फिर भी आप टीबी का पता करना चाहते हैं, तो फिर इसके लिए सीरोलॉजिकल टेस्ट होते हैं कुछ। इससे बेटर, स्किन टेस्ट से बेटर आपके सीरोलॉजिकल टेस्ट होते हैं, वो आप कराएंगे। वो हम इंशाल्लाह पैथोलॉजी में जाके बायोकेमिस्ट्री में डिटेल में पढ़ेंगे कि कौन कौन से टेस्ट हमने करवाने हैं, वो उनको डिटेल में हम पढ़ेंगे। वो सीरोलॉजिकल टेस्ट आपके ज़्यादा मोर एक्यूरेट होते हैं, वो बेटर तौर पर आपको बता सकते हैं कि ये किस तरह का होता है, ठीक है। Very good question doctor Isha, doctor Javeria and doctor Ayan. So let's move. समझ आ गया ये? समझ आ गया? पक्की बात है। चले अच्छा, इसके अलावा इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स होती है। कौन सी? इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स, जैसा कि आपके कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हैं, सप्रेसिव जो भी है, इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स जैसा कि आपके, तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स क्या करते हैं? इम्यूनोसप्रेस, आपके इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर देते हैं। क्या कर देती है ये? आपके जो टी हेल्पर्स, ये जो आपके मेमोरी सेल्स बने हुए थे, इनको क्या कर देंगी? वो सप्रेस कर देंगी। तो पेशेंट को टीबी होगी भी सही, फिर भी tuberculin test क्या आ रहा होगा? नेगेटिव। तो ये क्या आ रहा होगा? फॉल्स नेगेटिव आ रहा होगा। क्या आ रहा होगा? फॉल्स नेगेटिव आ रहा होगा। तो इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग्स लेने की शक्ल में भी आपको फॉल्स नेगेटिव आ सकता है। समझ आ गई है? समझ आ गई है? Tuberculin test समझ आ गया है? चले,
फिर इसमें हम टेस्ट करेंगे।
सीरोलॉजिकल टेस्ट हम परफॉर्म करेंगे, फिर वही सीरोलॉजिकल टेस्ट हम परफॉर्म करेंगे, वो मोर एक्यूरेट होते हैं, ठीक है।
सीरोलॉजिकल टेस्ट में इसकी antigen मिल जाएगी।
हाँ, हम इसमें इसकी एंटीबॉडीज एंटीजेंस वो ढूंढने, यहाँ एंटीबॉडीज एंटीजेंस तो यहाँ पर नहीं बन रही, बन रही, उसमें हम डिटेक्ट करेंगे, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला जब हम जाएंगे ना। बस आप इतना याद रख लें कि सीरोलॉजिकल टेस्ट मोर एक्यूरेट होते हैं इनकी निस्बत।
बैक्टीरिया के स्ट्रक्चर से भी तो चेक किया जा सकता है कि कौन सा बैक्टीरिया है।
हाँ, बैक्टीरिया के स्ट्रक्चर से भी आप चेक कर सकते हैं, वो फिर होता है कि antigen स्पेसिफिक, जिस तरह डॉक्टर जवेरिया कह रही है ना, फिर वो सीरोलॉजिकल टेस्ट से हम antigen को डिटरमाइन करते हैं, वही बात उसकी एपिटोप देखेंगे, उसकी antigen देखेंगे कि वो कौन सी है। समझ नहीं आ रही? चलें जी आगे देखते हैं, एक और टेस्ट होता है Lepromin test. ये Lepromin test हम कैसे परफॉर्म करते हैं, एक सेकंड मैं इसको क्लियर कर लूं जरा। अच्छा जी, Lepromin test, ये टेस्ट होता है। ये Lepromin test आपकी लेप्रोसी चेक करने के लिए पता होता है। लेप्रोसी दो तरह की होती है, ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी और कौन सी होती है, लेप्रोमेटस लेप्रोसी। ये चीज देख लें कि आपकी लेप्रोसी दो तरह की होती है, लेप्राई बैक्टीरिया होता है लेप्राई, ठीक है, ये उसकी वजह से होती है। और ये कितनी तरह की होती है, दो तरह की, पहली ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी, दूसरी लेप्रोमेटस लेप्रोसी। जो ट्यूबरकुलाइड होती है ये आपकी कौन सी होती है, ये आपकी सेल मीडिएटेड होती है। ये क्या होती है, सेल मीडिएटेड। और जो आपकी लेप्रोमेटस लेप्रोसी होती है ये क्या होती है, ह्यूमरल ह्यूमरल मीडिएटेड, ह्यूमरल मीडिएटेड। इसमें एंटीबॉडीज इन्वॉल्व होती है, इसमें T cells इन्वॉल्व होती है, तो ये सेल मीडिएटेड होती है, ठीक है। इसमें क्या होती है, आपके बी सेल्स इन्वॉल्व होते हैं, एंटीबॉडीज आपकी प्लाज्मा सेल्स इन्वॉल्व होते हैं। अच्छा जी, हमने कराया Lepromin test, ठीक है, हमने उसको लेप्रोमिन दिया जो कि लेप्राई बैक्टीरिया का छोटा सा पार्ट था, जिस तरह ट्यूबरकुलिन थी। जब हमने उसको दिया और ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन हो गई, क्या हो गई, ग्रैनुलोमा बन गया। अगर ग्रैनुलोमा बन गया जहां पे हमने उसको क्या दिया है, इंजेक्ट किया है, वहां पे रैश बन गया है, तो it does mean that उस पेशेंट को क्या है, ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी है। उसको क्या है, क्यों? क्योंकि जब हम उसको लेप्रोमिन देंगे तो लेप्रोमिन के लिए मेमोरी सेल्स पड़े होंगे, T helper cell 1 पड़े होंगे, पहले से उसको सेंसिटाइजेशन हो चुकी होगी, तो T helper cell 1 पड़े होंगे, वो क्या कर लेंगे, इसकी ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन करा देंगे, तो हमें कंफर्म हो जाएगा इसको क्या है, ट्यूबरकुलाइड लेप्रोसी है। लेकिन अगर वो उसको नेगेटिव होता है तो उसको हो सकता है कि लेप्रोमेटस लेप्रोसी हो। ये हम डिफ्रेंशिएट करने के लिए पता करते हैं कि उसको ट्यूबरकुलॉइड लेप्रोसी है या फिर लेप्रोमेटस लेप्रोसी है। उसके लिए हम Lepromin test करते हैं। अगर Lepromin test से आपका ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन गई है, आ गई है, तो इसका मतलब T helper cell one memory cells बन चुके थे और क्या बन गया, ट्यूबरकुलॉइड लेप्रोसी, ठीक है, टी सेल मीडिएटेड हो गई है। अगर ये नेगेटिव आ रहा है तो मतलब उसको कौन सी होगी फिर, लेप्रोमेटस लेप्रोसी होगी। ये बात समझ आ गई है, सिंपल सी बात थी। डॉक्टर यान, डॉक्टर तहरीम, डॉक्टर अबिया, डॉक्टर मुस्तफ़ा, समझ आ गई है, पक्की बात है, मूव ऑन करें। अच्छा देख लूं कि इसमें कोई चीज रह ना गई हो तो। अच्छा कुछ और भी होती है,
एक बार रिपीट कीजिएगा।
ये वाला ये है कि Lepromin test होता है, इसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं कि पेशेंट को जो है ना, जो लेप्रोसी है उसकी कौन सी टाइप है, ट्यूबरकुलॉइड लेप्रोसी है या फिर लेप्रोमेटस लेप्रोसी है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, उसको हम क्या देते हैं, लिप्रोमीन देते हैं प्रोटीन। जब लिप्रोमीन प्रोटीन देते हैं, अगर वहां पे बन गया आपका ये granuloma formation, it does mean that वो सेल मीडिएटेड है और उसमें क्या हो गया, ट्यूबरकुलॉइड, उसको लेप्रोसी होगी। और अगर वहां पे ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन नहीं हुई तो इट डज मीन दैट उसको ह्यूमरल मीडिएटेड है और उसको लेप्रोमेटस लेप्रोसी होगी। समझ आ गई हमें बात, पक्की बात है।
इसका भी कोई सिम्टम शो होगा जैसे इसका रैश बनता है।
हाँ इसके सिम्टम, हाँ इसका भी, इसको हम जब देंगे वही सिम्टम शो होगा। इंट्राडर्मली जब देंगे तो वहां डर्मिस पर आपको, एपिडर्मिस के ऊपर क्या होगा, आपको रैश साइज ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन बना हुआ आपको शो होगा, जिससे हमें लगेगा Lepromin test का आ गया, पॉजिटिव आ गया। अच्छा Lepromin test और भी चीजों में पॉजिटिव होता है, जैसा कि आपके कोक्सीडोमाइकोसिस में होता है। कोक्सीडोमाइकोसिस, अगर इस बैक्टीरिया का इन्फेक्शन हो तो उसमें भी ये पॉजिटिव आता है। और इसके अलावा हिस्टोप्लाज्मोलोसिस, ये आपको इन्फेक्शन हो तो ये बस इनके नाम याद कर लें, इतना काफी है कि हिस्टोप्लाज्मोलोसिस हो या फिर कोक्सीडोमाइकोसिस हो, इन दोनों में भी आपका Lepromin test क्या आता है, पॉजिटिव आता है, ठीक है। और वही बात सेम वही के आपके मोर एक्यूरेट कौन से होंगे, सीरोलॉजिकल टेस्ट होंगे, मोर कंफर्मेशन वही करेंगे कि ये क्या है, सीरोलॉजिक आपका वो Lepromin test हो या फिर आपका tuberculin test हो, तो मोस्ट एक्यूरेट कौन से होते हैं, कौन से सीरोलॉजिकल जो टेस्ट होते हैं आपके वो मोर एक्यूरेट होते हैं, ठीक है। ये टेस्ट हम तब परफॉर्म कर लेते हैं जब हम हल्का सा डाउट हो कि पेशेंट को क्या है, टीबी है, हल्का सा डाउट है, हम कहते हैं कि ऊपर ऊपर से हम इसका डाउट क्लियर कर लें, ज्यादा डीप में ना जाए, तो हम उसका tuberculin test करा लेते हैं, ठीक है, ज्यादा डिटेल में डीप नहीं जाते। अगर ज्यादा डाउट है कि उसको टीबी है तो फिर क्योंकि ट्यूबरकुलिन में फॉल्स नेगेटिव भी आ सकता है, तो फिर हम उसके लिए क्या करते हैं, सीरोलॉजिकल टेस्ट की तरफ मूव करके जाते हैं।
टाइम क्या हो गया? थ्री फिफ्टी, थ्री फिफ्टी, चलें जी। अच्छा, उसके बाद जो दूसरी है वो होती है कॉन्टैक्ट hypersensitivity, इसी का ही एक हिस्सा है contact hypersensitivity. इसमें क्या है, इसमें ये होता है कि कोई poison ivy आ गया है, ठीक है, poison ivy है, यूरोपियल ऑयल है, या फिर फीमेल जो है ना ज्वेलरी वगैरह पहनती है, ठीक है, सारा प्रोसेस सेम होगा, बस थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है, ठीक है। या आपको इस तरह के कोई पॉइजन्स वगैरह आ गए हैं, फीमेल ज्वेलरी वगैरह पहनती है, या फिर आपको यूरोशियल ऑयल आ गया, ठीक है, इस तरह का कोई पॉइजन है। जब ये देखिए, जब ये आता है ना तो फीमेल जो है ना ज्वेलरी पहनती है, ठीक है, गले में इस तरह की उन्होंने ज्वेलरी कोई पहनी हुई है, तो क्या होता है कि आपकी स्किन क्या इस तरह पार्टीशन होती है ना, इस तरह पार्टीशन होती है स्किन की, ऊपर क्या होता है आपकी एपिडर्मिस होती है और नीचे क्या होती है आपकी डर्मिस होती है, ठीक है। ये देखें आपको समझ आ जाएगी, परेशान ना हो। तो फीमेल ने जब ज्वेलरी पहनी तो उसकी ज्वेलरी में निकल वगैरह थी, क्या थी, निकल या कुछ इस तरह की ज्वेलरी वाला जो चीजें होती हैं, वो टच की आपकी एपिडर्मिस को, और फीमेल वो जो है वो हाइपर सेंसिटिव है type 4 की, ऑल फीमेल्स नहीं, जो जिनको सेंसिटिविटी होती है, तो वो एपिडर्मिस के ऊपर उनको सेंसिटिविटी शो होगी, निकल टकराएगा उससे, जब निकल टकराएगा तो आपके जो निकल वगैरह है यहाँ से अंदर डर्मिस में चला जाएगा। कहाँ चला जाएगा? डर्मिस में। अब डर्मिस में जब जाएगा तो आपका निकल एज ए हैप्टन काम करेगा। एज ए हैप्टन मैंने समझाया था क्या होता है हैप्टन, हैप्टन मैंने समझाया था कि जब ये बाहर होगा तब हार्मलेस होगा, जब अंदर जाता है तो हमारी बॉडी की अपनी प्रोटीन को उठा लेता है, हमारी बॉडी की प्रोटीन के साथ मिल जाता है। जब ये मिलेगा अब ये एज ए हैप्टन काम करेगा। पहले हार्मलेस था, ये खुद भी हार्मलेस था, हमारी बॉडी की जो प्रोटीन्स थी वो भी क्या थी, हार्मलेस थी। जब दोनों मिल गए तो एज ए हैप्टन काम करेंगे, और एज ए हैप्टन को हमारी बॉडी क्या लेगी, एज ए antigen लेगी। और जो हमारी डर्मिस होती है, हमारी इस डर्मिस में, डर्मिस में क्या पड़े होते हैं, मैक्रोफेजेस पड़े होते हैं। क्या पड़े होते हैं, मैक्रोफेजेस पड़े होते हैं। आगे सारा प्रोसेस सेम है कि यहाँ पे इन्होंने क्या उठा लिया, इसको डर्मिस से इन्होंने पकड़ा कि ये क्या थी, हैप्टन को उठा लिया, antigen रिप्रेजेंट की किसको, सी डी फोर को, एमएससी क्लास 2 के जरिए। सेकंड सिग्नल कौन सा आएगा, इंटरल्यूकिन 12, तो सी डी फोर किस में चेंज हो जाएगा, T helper cell 1 में। क्या सिक्रेट करेगा, इंटरफेरॉन गैमा। इंटरफेरॉन गैमा क्या करेगा, इंटरफेरॉन गैमा क्या करेगा, मैक्रोफेज को बोलेगा आप क्या बन जाओ, क्या बन जाओ? एपिथेलाइट सेल्स। और एपिथेलाइट सेल्स क्या करते हैं? टीबी के गिर्द वॉल ऑफ कर लेते हैं। एपिथेलाइट सेल्स एक और चीज सेक्रेट करते हैं, वो क्या होती है? ट्यूमर नेक्रोसिस फैक्टर अल्फा। इसका काम क्या होता है कि CD8 पॉजिटिव को बुला के आओ और कॉलर बनवा दो, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? आपके लीजन बन जाएगा, एक तरह का ग्रेनुलोमो, ग्रेनु, ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन हो जाएगी। तो ये लीजन जिस फीमेल ने ये पहनी थी निकल, उसकी आपको गर्दन पर हो या रिंग पहनी हो, उसने कुछ भी पहना हो, उसको ऐसे लीजन से बन जाएंगे वहां पर, उसको क्या बन जाएंगे? लीजन से। तो इस तरह वो फीमेल क्या होती है? hypersensitive type 4 शो करती है। तो ये इस तरह उसको क्या हो जाती है? type 4 hypersensitivity हो जाती है, लीजन वगैरह बन जाते हैं। आई होप सो दैट कि मैं आपको समझा पाया हूँ, ठीक है। बाकी मजीद डिटेल में समझाता हूँ, दोबारा रिपीट करता हूँ इसको, डिटेल में तो नहीं कह, रिपीट करने लगा मैं इसको, ध्यान से देखें कि फीमेल ने ज्वेलरी पहनी, ठीक है, या ज्वेलरी पहनी है या फिर हमने कोई मतलब कि कोई जैसे हमारे पास यूरोशियल ऑयल था, इसका एक पत्ते होते हैं इसके यूरोशियल ऑयल के, ठीक है, पत्ता बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसका जो ऑयल निकलता है वो ऑयल अगर हमारी बॉडी पे लगा, वो poison ऑयल होता है। जब हमारी बॉडी पे लगा या यहाँ पे निकल हमारी बॉडी पे लगी तो ये एपिडर्मिस से मूव करके कहाँ चले जाएंगे? डर्मिस में। पहले ये हार्मलेस थे, अब ये जाकर हमारी बॉडी की प्रोटीन के साथ मिल जाएंगे तो काम करेंगे एज ए हैप्टन। हमारी बॉडी इसको इनको क्या लेगी? एज ए antigen. और डर्मिस में मैक्रोफेजेस पड़े हुए होते हैं, वो इनको शो कराएंगे एमएससी क्लास 2 के जरिए CD4 को, तो T helper cell 1 में चेंज हो जाएंगे, तो टी इंटरफेरॉन गैमा बनेगा, मैक्रोफेज वही प्रोसेस सारा ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन हो जाएगी। तो आपकी जो स्किन पर जहां पर आपका ऑयल लगा था, अगर हम ऑयल की बात करें, यूरोशियल ऑयल की बात करें, तो वहां पर आपको रैशेस बन जाएंगे। और अगर फीमेल ज्वेलरी वगैरह पहनती है तो वहां पे क्या बन जाएंगे आपको, वहां पे रैशेस बन जाएंगे। समझ आ गई है? इसके, इसमें आपके सिंपल केमिकल जी निकल वगैरह हो गया, फॉर्मेल्डिहाइड हो गए, निकल हो गया, फॉर्मेल्डिहाइड हो गए, उसके अलावा यूरोशियल poison ivy हो गया, और सल्फोनामाइड ड्रग से भी, सल्फोनामाइड ड्रग से भी आपको ये हो सकता है ये वाला, ठीक है। नियोमाइसिन सोप्स वगैरह हम यूज करते हैं उससे भी हो सकता है, हैवी मेटल्स लाइक ज्वेलरी वगैरह से भी ये सारी चीजें हो सकती है, ठीक है। पेशेंट इनसे क्या होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, उसको hypersensitivity type 4 हो जाती है। समझ आ गया? समझ आ गया? अच्छा, इसमें मैं चीज बता गया हूं कि ये ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन हो जाएगी, इट्स नॉट मच इंपॉर्टेंट। यहां पर एक और चीज होती है कि आपका जो T helper cell 1 है, T helper cell 1 जो मैक्रोफेज है, बेसिकली क्या होता है, आई एम सॉरी मैं इस तरफ चला गया था, इसमें बेसिकली ये होता है, इसमें बेसिकली ये होता है T helper cell 1 secrete करता है आपका इंटरफेरॉन अल्फा, इंटरफेर नहीं सॉरी इंटरल्यूकिन 1, इंटरल्यूकिन 6 और इंटरफेरॉन एक इंटरफेरॉन गैमा, इंटरफेरॉन गैमा, ये तीन चीजें सिक्रीट होती हैं, ठीक है। आपको पता है इंटरल्यूकिन वन और इंटरल्यूकिन सिक्स का काम क्या होता है कि मैंने डिटेल में पढ़ाया था कि फीवर काज कराते हैं, और दूसरा, दूसरा ये मैंने कहा था ये वेसल्स के पास जाते हैं, याद है, वेसल्स के पास जाके उनकी वेजोडाइलेशन कराते हैं, न्यूट्रोफिल्स यहाँ से बाहर लेके आते हैं, और जहां पर टच हुआ थी, कोई ज्वेलरी वगैरह टच हुई थी या फिर ऑयल टच हुआ था, वहां पे आपके न्यूट्रोफिल्स चले जाएंगे, वो क्या सिक्रीट करेंगे, आपके प्रोटीएज एंजाइम है ना, और लाइसोसोम एंजाइम्स, लाइसोसोमल एंजाइम सिक्रीट करेंगे। इसके साथ साथ रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज भी वहां पर, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज भी वहां पर पहुंचेंगी, तो ये सारा क्या हो जाएगा, वहां पे इन्फ्लेमेशन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, इन्फ्लेमेशन हो जाएगी। क्या हो जाएगी, इन्फ्लेमेशन। तो इसी इन्फ्लेमेशन की शक्ल में उसको वहां पर रैशेस बन जाते हैं, ठीक है। ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन की तरफ भी आप लेके जा सकते हैं, लेकिन मोस्टली ये होता है कि वहां पर क्या बन जाती है आपकी, ये रैशेस बन जाते हैं, लाइसोसोमल एंजाइम सिक्रीट होते हैं, रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज एक्टिव हो जाती है, तो आपकी इन्फ्लेमेशन होती है, इंटरल्यूकिन वन, इंटरल्यूकिन सिक्स और इंटरफेरॉन गैमा भी अपना वो ग्रेनुलोमा फॉर्मेशन में रोल किरदार अदा करते हैं। और वेजोडाइलेशन तो आपको पता है, ये वेजोडाइलेशन कराते हैं तो ये चीजें बाहर आती हैं, तो ये सारा प्रोसेस होगा। इसमें जो इसको नाम दिया जाता है contact dermatitis, इसको नाम क्या दिया जाता है, contact dermatitis. ये क्या होती है, contact dermatitis. डर्माटाइटिस क्या होता है, डर्माटाइटिस क्या होती है, स्किन का इन्फेक्शन, लेकिन किस वजह से, कॉन्टैक्ट की वजह से, कि किसी निकल ज्वेलरी ने कॉन्टैक्ट किया, यूरोशियल ऑयल ने कॉन्टैक्ट किया है, या किसी चीज ने आपकी स्किन को कॉन्टैक्ट किया है, तो उससे आपको क्या हो गया, डर्माटाइटिस हो गई। और ये सिवियर फॉर्म होती है, काफी सिवियर हो सकती है अगर उसको हम ट्रीट नहीं करें या इससे हम लोग अवॉइड अगर नहीं करते तो। समझ आ गया चीजें। अच्छा मैं ये रिपीट कर देता हूँ दोबारा से, क्योंकि दोबारा से रिपीट कर देता हूँ कि हमने क्या किया, येरोशेल ऑयल या निकल कुछ भी आपकी एपिडर्मिस के ऊपर टच हुई तो वो डर्मिस में गई, बॉडी की प्रोटीन के साथ मिल गई, एज ए हैप्टन काम किया, हमारे मैक्रोफेजेस इनको पकड़कर T helper cell वन बना देंगे, तो T helper cell one interleukin one, interleukin six और इंटरफेरॉन गैमा सिक्रीट करेंगे। इंटरल्यूकिन वन एंड सिक्स याद है वेजोडाइलेशन कराते थे, जब वेजोडाइलेशन होगी तो न्यूट्रोफिल्स बाहर आएंगे और जहां पर उन्होंने ज्वेलरी वगैरह पहनी थी या कोई चीज टच कर रही थी वहां पे प्रोटीएज सिक्रीट होंगे, लाइसोसोमल एंजाइम सिक्रीट होंगे और रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज, न्यूट्रोफिल्स में हमने पढ़ी थी रिएक्टिव ऑक्सीजन स्पीशीज, याद है, तो ये सारी एक्टिव हो जाएंगी, तो वहां पे क्या हो जाएगी, इन्फ्लेमेशन। जब इन्फ्लेमेशन होगी तो वहां पे रैशेस से बन जाएंगे आपकी स्किन के ऊपर, तो जहां पर कोई चीज टच करेगी आपको, तो उसे contact dermatitis भी बोलते होते हैं। आई होप सो दैट कि अभी आपको समझ आ गया होगा, या रह गया कोई कंफ्यूजन, कोई कंफ्यूजन रह गया, समझ आ गया, पक्की बात है। आगे बढ़े हम लोग, चलें जी आगे हम देखते हैं। अब हम, हम अब तक कौन सी पढ़ रहे थे, कौन सी सी डी फोर पढ़ रहे थे कि सी डी एट पढ़ रहे थे?
लेकिन इसमें कितनी तरह के इन्वॉल्व होते हैं सेल? दो तरह के। ये सेल मीडिएटेड कितनी तरह की होती है? दो तरह की। कौन कौन सी? सी डी फोर भी थे और सी डी सी डी फोर तो हमने पढ़ लिए, अब कौन से पढ़ने हैं? सी डी एट पढ़ने। सी डी एट आप पढ़ते हैं, ठीक है। सी डी एट में कौन सी क्लास इन्वॉल्व होती है, कौन बताएगा?
M S C one.
M S C class one involve होती है। उसमें antigen कौन सा होता है, एक्सोजीनस के एंडोजीनस? एंडोजीनस, वेरी गुड। कि अंदरूनी प्रॉब्लम्स फर्स्ट भी हम जो है ना खुद सॉल्व करेंगे फर्स्ट पे। और नंबर एट आपने याद रखना है, याद है ना वो नंबर एट? वेरी गुड। ये पीछे वाली चीजें हैं जो मैं रिपीट करा रहा हूँ। चलें जी अब सी डी एट पढ़ते हैं। ये आपकी antigen थी, ये आपका मैक्रोफेज था, antigen आई कौन सी क्लास शो होगी? एमएससी क्लास वन। और इधर से कौन सा सीडी कौन सा बनेगा? C D eight positive, T C three याद है? सी डी थ्री चेक करने के लिए क्या भेजेगा? सी डी एट भेजेगा, ठीक है। और फिर सेकंड सिग्नल क्या आता है इसका? इंटरल्यूकन टू, इंटरल्यूकन टू। लेकिन मैंने कहा था इंटरेस्टिंग सी बात है, इसका सेकंड सिग्नल कहां से आता था? C D four T helper cell one से आता था। ये जब सेकंड सिग्नल ये आता था तो फिर क्या बन जाते थे आपके? सी डी एट बन जाते थे। और याद करें सी डी एट क्या करते थे? क्या करते थे? परफोरेंस और परफोरेंस और ग्रेनजाइम सिक्रीट करते थे। उनका काम क्या था कि इसकी क्या करते थे? एपोप्टोसिस, कि जो इन्फेक्टेड सेल था उसकी क्या हो जाएगी? एपोप्टोसिस हो जाएगी। तो ये प्रोसेस सी डी एट की वजह से ऐसे होता है। समझ आ गया है? समझ आ गया है? सेंसिटाइजेशन समझ आ गई है? अब इसकी दो तीन एग्जांपल्स हैं, वो हम देख लेते हैं, ठीक है। अब जो सी डी एट सेल्स बन गए हैं, मैंने कहा था कि mostly C D eight cells अपना काम करने के बाद इनकी क्या हो जाती है? सी डी एट सेल्स की भी क्या हो जाती है? एपोप्टोसिस क्या हो जाती है। लेकिन कुछ सी डी एट सेल्स मैंने कहा था एज ए मेमोरी सेल्स रहते हैं, एज ए मेमोरी सेल्स भी रहते हैं। अब ये मेमोरी सेल्स क्या करते हैं? अगर ये आपको इन्फेक्शन, अच्छा मुझे ये बताएं, जो वायरस का इन्फेक्शन होता है उसमें कौन सी क्लास शो होती है? एमएससी क्लास वन कि एमएससी क्लास टू? वायरस के इन्फेक्शन में एमएससी वन।
M S one.
क्यों डॉक्टर जुबैर?
क्योंकि वो एंडोजीनस।
वेरी गुड, क्योंकि वायरस क्या है, एक एंडोजीनस है, तो उससे एमएससी क्लास वन शो होगी। वेरी गुड डॉक्टर जुबैर। तो वायरस आया, जैसे कि आपका माइकोप्लाज्मा आ गया, कौन आ गया? माइकोप्लाज्मा वायरस आ गया, ठीक है। या फिर आपका हर्पीज़ सिम्प्लेक्स वायरस आ गया, कौन सा नाम सुना हुआ है?
हर्पिस।
हर्पिस सिम्प्लेक्स, ठीक है, कम्प्लेक्स नहीं सिम्प्लेक्स होता है, बेचारा गरीब सा सिंपल सा होता है, आपने उसको कम्प्लेक्स बना दिया डॉक्टर जुबैर हैं। इनको हम डिटेल में पढ़ेंगे माइक्रोबायोलॉजी में ना, डिटेल में पढ़ेंगे। अभी बस इतना देख ले कि ये दो जब वायरस आते हैं तो पहले से मेमोरी सेल्स, मेमोरी सेल्स बने हुए हैं। जब मेमोरी सेल्स बने हुए हैं तो क्या होता है कि आपके ये मेमोरी सेल्स एक्टिव होंगे तो आपको ना टारगेट लीजन्स बन जाते हैं। क्या बन जाते हैं? स्पेशली आपकी हैंड के ऊपर ना, स्पेशली आपके हैंड के ऊपर आपको टारगेट लीजन से बन जाते हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, वहां पर आपको फोड़े फोड़े से बन जाते हैं आपके हैंड के ऊपर। ये सिम्टम होते हैं उसके ना, आपके हैंड पे फोड़े से बन जाते हैं, लीजन से वहां पे बन जाते हैं। ये यहाँ पे बस आप ऐसे डायग्राम में हाथ से स्केच कर रहा हूँ, देखते रहें। जब अपनी बुक लॉन्च होगी, पब्लिश होगी तो एडम्स क्रिएटिव सॉल्यूशंस, तो उसमें आपको ये प्रॉपर डायग्राम बनी हुई, मतलब कि जैसे वो क्लिनिकली डायग्राम नहीं बनी होती, आपको clinically diagram each and everything लिखी हुई वहां पर मिलेगी, तो हमारी बुक में जो हम लिख रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि आपको टारगेट लीजन्स बन जाएंगे। अच्छा, ये टारगेट लीजन्स क्या होते हैं कि इसमें आपकी जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, जो स्किन की, मतलब डर्मेटाइटिस, मतलब आपकी स्किन का इन्फेक्शन हो रहा होता है। किसका? स्किन का इन्फेक्शन हो रहा होता है, आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन इन्वॉल्व हो रही होती है। कौन सी? म्यूकस मेम्ब्रेन जो है ना वो इन्वॉल्व हो रही होती है। अच्छा, इसमें तीन किस्म की डिजीज होती है, नाम याद रखने आपने। पहली एग्जांपल हम देख रहे हैं, ये लफ्ज आप पढ़ेंगे, रिदमा, रिदमा मल्टीफॉर्म, क्या लफ्ज होता है? रिदमा, ये लफ्ज क्या है? मल्टीफॉर्म, रिदमा मल्टीफॉर्म होता है। या फिर दूसरी होती है आपकी टॉक्सिन, टॉक्सिन एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस, नेक्रोलाइसिस होती है। या फिर आपकी तीसरी होती है, वो कौन सी होती है? सॉरी, आपकी ये दूसरी, ये तीसरी हो जाएगी। जो दूसरी होती है वो स्टीवन जॉनसन, स्टीवन जॉनसन ये होती है। ये तीन आप इनको देख लें, ठीक है, कि रिदमा मल्टीफॉर्म है, टॉक्सिन एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस और स्टीवन जॉनसन, ये तीन होती हैं, ठीक है। होती सेम है, बस इनकी सिवियरिटी में फर्क होता है। सबसे कम सिवियर कौन सी होती है? रिदमा मल्टीफॉर्म है, ये माइल्ड होती है। ये टॉक्सिन एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस, इसको टी ई एन भी लिखते होते हैं, ये क्या होती है? मॉडरेट होती है। और जो सॉरी बल्कि ये वाली, ये वाली दूसरी है, ये मॉडरेट होती है। और ये क्या होती है? टी ई एन क्या होती है? बिल्कुल वर्स्ट किस्म की होती है, बहुत इसके मतलब कि ये हैवी किस्म की होती है, बहुत डेंजरस, मतलब आप कह सकते हैं कि ये उस तरह की होती है। ये होती क्या है? ये होती क्या है? इसमें यही है कि आपके टारगेट लीजन्स बन जाएंगे। क्या बन जाएंगे?
कि पहले आपकी ये सेंसिटाइजेशन इस तरह हो चुकी थी, सारी मेमोरी सेल्स बन चुके थे, फिर आपको हर्पिस सिम्प्लेक्स या फिर माइकोप्लाज्मा ने क्या किया, इन्फेक्ट किया। जब ये इन्होंने इन्फेक्ट किया तो आपको क्या हो गए हैं, लीजन्स बन गए। क्या बन गए हैं, लीजन्स बन गए। जब ये लीजन्स बनेंगे तो ये लीजन्स डिपेंड करते हैं कि वो ज्यादा है तो कम है तो एरिथेमा होगा, और अगर टॉक्सिन एपिडर्मल हो गए तो फिर सबसे ज्यादा। और स्टीवन जॉनसन, आप कहेंगे सर हमें ये बताएं जरा, ये हम इसको कैसे मतलब तमीज करेंगे, डिफरेंशिएट कैसे करेंगे। देखिए अगर आपका जो इन्फेक्शन है वो आपका जो हल्का सा है, आपके सिर्फ जो है ना ये एक्सट्रीमिटीज पे है, कहाँ पे है, एक्सट्रीमिटीज पे है। एक सेकंड, चार्जिंग खत्म हो रही है, मैं इसका चार्जर लगा लूं। ये मेरे ख्याल में आपको समझ नहीं आ रहा होगा थोड़ा सा, है ना, आ जाएगा, डोंट वरी, जब मैं कंप्लीट करूंगा तो आपको सब समझ आ जाएगा। देखें देखें ये क्या होती है, आपको एक्सट्रीमिटीज पे होती है, ठीक है, या फिर जैसे आपका स्किन हो गई, सॉरी फेस हो गया, यानी माउथ हो गया आपका, माउथ, रैशेस तो बनेंगे ही बनेंगे, तीनों डिजीज में क्या बनेंगे, रैशेस तो बनेंगे ही बनेंगे और आपकी स्किन पर ही बनेंगे। लेकिन जो आपकी एरिथेमा मल्टीफॉर्म है इसमें बहुत कम बनेंगे। टारगेट लीजन्स जो बन रहे हैं, ये वाले टारगेट लीजन्स, ये वाले टारगेट लीजन्स, ये सिर्फ माउथ पर बनेंगे या फिर आपकी एक्सट्रीमिटीज पर बनेंगे, यानी कि बहुत कम मिकदार में बनेंगे। इसमें आपकी जो स्किन की जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो इन्वॉल्व नहीं हो रही, म्यूकस मेम्ब्रेन बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं हो रही, और मोस्टली कहां बन रहे हैं आपके माउथ पे और एक्सट्रीमिटीज पे। ये बात समझ आ गई है। उसके बाद होती है आपकी स्टीवन जॉनसन। कौन सी? Steven Johnson. स्टीवन जॉनसन में आपकी म्यूकस मेम्ब्रेन इन्वॉल्व होगी लेकिन ज्यादा इन्वॉल्व नहीं होगी। ये आपकी बॉडी के थ्री टू टेन परसेंट पर होगी। थ्री टू, आपकी पूरी बॉडी है ना, पूरा जिस्म है इंसान का, उसके थ्री टू टेन परसेंट पर क्या होंगे, टारगेट लीजन्स होंगे। अगर three to ten percent target lesions हैं तो आप कह सकते हैं उसको क्या है, स्टीवन जॉनसन है। अगर थ्री टू टेन परसेंट से भी कम है, सिर्फ उसको माउथ पर और सिर्फ एक्सट्रीमिटीज पर है, तो फिर उसको क्या है, एरिथेमा मल्टीफॉर्म है। और अगर यही उसको लीजन्स उसकी तमाम म्यूकस मेम्ब्रेन को उसने इन्फेक्ट कर दिया है, म्यूकस मेम्ब्रेन को सारी को इन्फेक्ट कर दिया है, और ये तकरीबन थर्टी परसेंट तक आपकी बॉडी जो है ना इसमें इन्वॉल्व हो चुकी है, टेन परसेंट से ज्यादा हो चुकी है, तब आप इसको कहेंगे कि ये टॉक्सिन एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस को हो चुकी है, ये उसकी वर्स्ट फॉर्म उसको हो चुकी है। होगी कैसे कि आपने क्या किया, ये पहले से सेंसिटाइजेशन हो चुकी थी, ये हर्प्स, हर्पिस सिम्प्लेक्स या फिर माइकोप्लाज्मा बैक्टीरिया ने क्या किया, वायरस ने क्या किया, इन्फेक्ट किया, तो आपको ये सिम्टम शो होने लगेंगे, टारगेट लीजन्स बनने लगेंगे। अगर टारगेट लीजन्स सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ एक्सट्रीमिटीज पर और माउथ पर है तो वो क्या है आपका एरिथेमा मल्टीफॉर्म है। अगर थ्री टू टेन परसेंट है और म्यूकस मेम्ब्रेन इन्वॉल्व हो रही है एमसीक्यूज आएगी कि एमसीक्यूज आएगी आपको कि mucous membrane is getting involved and it's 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 infecting the 3 to 10% of our body, what kind of disease it is. ये तीनों ऑप्शंस होंगे तो कौन सी होगी वो? स्टीवन स्टीवन जॉनसन होगी। और अगर वो कहता है 30% है, 10% से ज्यादा है, फिर आपकी क्या होगी? टॉक्सिन एपिडर्मल नेक्रोलाइसिस। और वो कहता है कि म्यूकस मेम्ब्रेन इन्वॉल्व नहीं हो रही, फिर क्या होगी आपकी? इरिथेमा मल्टीफॉर्म होगी। लेकिन बन क्या रहे हैं वही आपके टारगेट लीजन्स बन रहे हैं। समझ आ गई है? समझ आ गई है अब ये बात? अच्छा, हम यहाँ पर सल्फोनामाइड्स ड्रग्स की वजह से भी हो सकता है या फिर पेनिसिलिन ड्रग की वजह से भी। हमने ये जो यहाँ पर ये ये बात की है, ये वाली ये वाली बात की है कि हम पे सिप्लेक्स या फिर माइकोप्लाज्मा जब होंगे, अगर ये पेशेंट सेंसिटिव है तो वो सल्फोनामाइड ड्रग लेता है। कौन सी? सल्फोनामाइड ड्रग लेता है या फिर पेनिसिलिन लेता है। पेनिसिलिन ने तो हर जगह जो है ना हमारा दिमाग खराब किया हुआ है, हर टाइप में ये आई है। तो पेनिसिलिन या सल्फोनामाइड ड्रग लेंगे तो उससे भी हमें ये लीजन्स बनेंगे, फिर वो डिफ्रेंशिएट होंगे कि एरिथेमा मल्टीफॉर्म है या फिर आपकी स्टीव जॉनसन है या फिर आपकी क्या है, टी ई एन है, ठीक है। और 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 इसमें हो सकता है कि आपका जो है ना ये जीन खराब हो सकता है, H L A gene, H L A gene भी आपका खराब हो सकता है। एच एल ए जीन होता है human leukocyte antigen, human leukocyte antigen gene, human leukocyte antigen gene खराब हो सकता है। मोस्टली कौन सा खराब होता है? डी क्यू थ्री और एक होता है बी ट्वेल्व, बी ट्वेल्व। ये अगर जेनेटिक्स में भी मसला हो सकता है। अगर H L A gene D Q three या फिर H L A gene B twelve खराब है तो इसमें भी ये आपको ये मसला हो सकता है। या फिर आप सल्फोनामाइड या फिर पेनिसिलिन ड्रग ले रहे हैं या फिर हर्पीज सिम्प्लेक्स या माइकोप्लाज्मा ने आपको इन्फेक्ट किया है, उससे भी ये हो सकता है। आई होप सो दैट समझ आ गया होगा आपको। अच्छा, मैं देख रहा हूँ कि कोई चीज़ आपकी रह ना गई हो। बाकी जब बुक में आएगी तो आप वहाँ से रीडिंग कर लेंगे। अभी हम रीडिंग भी करते हैं यहाँ से, मेरे ख्याल में सारी चीज़ें क्लियर हो। ये ये समझ आ गया आपको? ये समझ आ गया है? अगर यहाँ क्रिकेट कौन कौन देखते होते हैं? स्टीवन स्मिथ को कौन कौन जानता है? स्टीवन स्मिथ को, स्टीव स्मिथ को, ऑस्ट्रेलियन जो बल्लेबाज है। हाँ, तो आप स्टीवन जॉनसन को उस तरह याद कर सकते हैं, स्टीव से वो हो गया। और मिचेल जॉनसन याद है? बॉलर है ऑस्ट्रेलिया का, वो भी मिचेल जॉनसन नहीं याद? मिचेल स्टार्क भी है, इससे पहले मिचेल जॉनसन हुआ करता था, तो वो भी ये मिचेल जॉनसन और मिचेल स्टार्क और स्टीव स्मिथ से आप इसका नाम याद कर सकते हैं। तो ये आ गया, मैंने कहा अगर जो लोग क्रिकेट देखते हैं उनको ये नाम कभी ना भूले, उनको ये याद रहे, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा एक और डिजीज का आपने नाम सुना होगा, ग्राफ्ट वर्सेस होस्ट डिजीज। सुना हुआ है नाम? ग्राफ्ट वर्सेस Host, host disease. Graft बोलते हैं कि जो आपको कोई चीज दे रहा है और होस्ट मतलब वो जो ले रहा है, तो ये एक डिजीज होती है, ये आगे आएगी, इधर हम इसको थोड़ा सा देखेंगे। बस आप देख लें कि ग्राफ्ट वर्सेस होस्ट डिजीज में भी कौन सी टाइप होती है, टाइप 4 होती है, ठीक है। और इसके अलावा, इसके अलावा दो टेस्ट बता रहा है आप, वो हम रीडिंग में देख लेते हैं, ठीक है। और उनका हम reading, I hope so that कि सारी चीज़ें कवर हो गई हैं पूरी। आपको type 4 hypersensitivity में कोई चीज़ दोबारा समझ नहीं हो, कोई भी चीज़ आपको दोबारा समझ नहीं हो, कोई भी चीज़ समझ ना आई हो, मुझे लग रहा है कि सारी चीज़ें हो गई हैं क्लियर, बट स्टिल अगर आपको कोई चीज़ समझनी हो तो आप समझ सकते हैं। मैंने चीज़ें बार बार रिपीट की हैं, आई होप सो दैट कि गुंजाइश नहीं रह गई होगी। अगर रह गई है तो शर्माना नहीं है, यहाँ पर आप लोग सीखने के लिए आए हुए हैं। रिस्पॉन्स क्या करें, रिस्पॉन्स क्या करें, बोला करें कि समझ आ गया है, या बोले नहीं समझ आई,
ओके सर, आगे समझ
आ गया समझ, चले जी ठीक है, मुझे भी यही होप है कि आपको समझ आ गई होगी। हम जो है ना इसकी रीडिंग कर लेते हैं, ये आपकी टाइप 4 की। Type 4 hypersensitivity 2 mechanism involve होते हैं, ईच इन्वॉल्विंग T cells, क्योंकि ये क्या होती है, सेल मीडिएटेड होती है और डिलेड होती है। Direct cell cytotoxicity, CD8 positive cytotoxic T cells killed targeted cells, simple सी लाइन उसने लिखी हुई है, इसके पीछे कितना बड़ा कंसेप्ट था आपको पता चल गया है। अच्छा दूसरा inflammatory reactions होते हैं, कैसे? Effector CD4 positive T cells, कौन से T helper cell 1 होते हैं, हमने डिटेल में पढ़ा इसको। Recognize antigen and release inflammation inducing cytokines known in illustration के शोन इन इलस्ट्रेशन इसको एक्सप्लेन किया गया है, यहाँ पर भी उसने थोड़ा सा एक्सप्लेन किया है, ये हमने डिटेल में देखा है। Response doesn't involve antibodies versus type 1, type 2 and type 3, वहां पे एंटीबॉडीज इन्वॉल्व थी, यहाँ पर एंटीबॉडीज इन्वॉल्व नहीं है। एग्जांपल्स कौन सी है, contact dermatitis हमने अभी पढ़ा है, poison ivy पढ़ा है जो हमने येलो ऑयल वाला देखी है एग्जांपल, nickel allergy ज्वेलरी वाली भी हमने देखी है, ग्राफ्ट वर्सेस होस्ट डिजीज ये भी मैंने आपको बताया है। टेस्ट ये होता है पीपीडी जिसको हम बोलते हैं purified protein derivative, purified protein derivative बोलते हैं इसको, प्यूरिफाइड प्रोटीन डेरिवेटिव, ये वही टेस्ट है, tuberculin test है, purified protein derivative for TB infection. ये पैच टेस्ट होता है फॉर contact dermatitis, ये याद कर लें कि डर्मेटाइटिस के लिए कौन सा टेस्ट होता है, कौन सा टेस्ट होता है, पैच टेस्ट होता है। पैच मैच कुछ भी किसी भी तरह से याद कर लें इसको, पैच टेस्ट बस नाम याद कर लें। और कैंडिडेटा स्किन टेस्ट हम करते हैं for T cell immune function, कि इम्यून फंक्शन उसका सही काम कर रहा है T cells T helper cell 1 के नहीं कर रहे, ये भी हम उसमें बस इनके या नाम देख लें, ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है।
अच्छा, ये type 4 कहाँ कहाँ इन्वॉल्व होती है? ट्रांसप्लांट रिजेक्शन में भी इन्वॉल्व होती है, टीबी स्किन में भी इन्वॉल्व होती है, और टचिंग यानी कि आपके contact dermatitis में भी ये इन्वॉल्व होती है। ये इसकी इंपॉर्टेंट एग्जांपल है ये वाली, ये contact dermatitis, transplant rejections, TB, ये इसकी इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स हैं। और कुछ याद रहे या ना रहे, ये चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए कि ये डिलेड रिस्पॉन्स है, 48 टू 72 आवर्स के अंदर आता है। उसके अलावा इस ये सेल मीडिएटेड है, एंटीबॉडी मीडिएटेड नहीं है। और इसमें कौन से सेल इन्वॉल्व होती है? सी डी एट और सी डी एट और C D four, C D four में टाइप 1 इन्वॉल्व होती है, ये चीज़। और एग्जाम्पल में आपको टीबी की एग्जाम्पल याद होनी चाहिए, contact dermatitis की एग्जाम्पल याद होनी चाहिए, ट्रांसप्लांट रिजेक्शन की एग्जाम्पल याद होनी चाहिए, और ये टेस्ट के नाम याद होने चाहिए कौन से टेस्ट किसके लिए परफॉर्म किया जाता है। दैट्स इट। और कुछ याद हो या ना याद हो, ये आपने लाजमी याद रखना, ये आपको नहीं भूलना चाहिए। So type 4 I hope so that कि आपको समझ आ गई होगी। कोई क्वेश्चन रह गया आप लोगों का तो समझ आ गई है, पक्की बात है। चलो जी, ओके, अल्लाह हाफिज़।